प्रेगनेंसी प्लान करते वक्त हर महीने हमारे दिमाग में यही रहता है, इस महीने प्रेगनेंसी रुकेगी या नहीं, और उसमें भी जो ओव्यूलेशन वाला पार्ट है यानी कि ओव्यूलेशन हो रहा है या नहीं, वो तो हम अच्छे से पता कर सकते हैं, लेकिन उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट एक पार्ट है implantation, यानी कि हमारा बच्चा हमारे यूट्रस में जाके चिपकता है या नहीं, वो हमें कैसे पता चलेगा। उसके लिए हमने लास्ट ही मंथ एक वीडियो बनाया जहां पर हमने बात की थी अच्छी implantation हो जाए उसके लिए क्या करना है, क्या खाना है, किस तरह से ध्यान रखना है। उसी के नीचे बहुत सारे लेडीज़ ने पूछा था कि implantation होता है या नहीं, वो हम कैसे पता कर सकते हैं, उसके क्या लक्षण है जिससे हम जान पाएंगे कि हाँ अभी हमारा implantation हुआ है और उसके अकॉर्डिंग हम ध्यान रख सके। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं फ्रेंड्स के implantation हो रहा है उस दिनों में आपकी बॉडी में क्या क्या बदलाव आएंगे, आप कैसे पता कर पाएंगे आज मेरी बॉडी में मेरा बच्चा इम्प्लांट हुआ है या नहीं। तो आखिर तक बने रहेगा फ्रेंड्स। और हाँ, एक दूसरा कंफ्यूजन ये रहता है कि implantation के जो लक्षण है और हार्मोनल इम्बैलेंस के जो लक्षण है वो बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है, या फिर हम बोल सकते हैं कि जो प्री मेंस्ट्रुअल सिम्टम्स है और implantation के लक्षण है वो भी बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है। तो यहाँ पर लेडी बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो रही है कि ये लक्षण एक्चुअली पीरियड आने के हैं या फिर प्रेगनेंसी रुक गई यानी कि implantation है। तो ये सारे कंफ्यूजन भी मैं आज क्लियर करने वाली हूँ, तो वीडियो आखिर तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स। और हाँ, पहली बार इस चैनल पर आए हैं, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल ही फ्री है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पीरियड के कौन से दिन में यानी कि कौन से पीरियड में आपके अंदर implantation यानी कि बच्चा चिपकने की प्रोसेस होती है, वो हम पहले बात कर लेते हैं। तो देखो, जब आपका ओव्यूलेशन होगा यानी कि पीरियड के बीच के 10 दिनों में, किसी का ओव्यूलेशन 8वें दिन होता है, 12वें दिन, 15 दिन, 20वें दिन तक ओव्यूलेशन की प्रोसेस होती है। अब ये हर लेडी में अलग अलग होती है, तो जिस भी दिन आपका ओव्यूलेशन होता है वो जानना ज़रूरी है। वो आप कैसे जान सकते हैं, सिम्टम के अनुसार या फिर किट से या फोलिकुलर स्टडी से। ओव्यूलेशन के बाद जो होता है अंडा और आपके हस्बैंड का सेल, वो दोनों फेलोपियन ट्यूब में मिलते हैं और वहाँ पर उसका ग्रोथ होता है 5-6 दिनों के लिए। अब 5-6 दिनों के बाद जाके वो नीचे खिसकता है यानी कि यूट्राइन कैविटी में आता है और वहाँ पर इस तरह का केमिकल रिएक्शन होता है, इस तरह के सपोर्टिव एनवायरनमेंट उसको मिलता है कि वो कैविटी में एंडोमेट्रियम जो लाइनिंग बनी है आपकी वहाँ पर जाके चिपक जाए। तो यानी कि आपका ओव्यूलेशन जब होगा उससे 5-7 दिनों के जो implantation की प्रोसेस है वो रहेगी। अब ये implantation होगा उस दिन आपको क्या क्या सिम्टम आएंगे वो बात करते हैं। तो मेनली यहाँ पर 5 सिम्टम ऐसे हैं जो आप फील कर सकते हैं। वैसे तो बहुत ही सारे सिम्टम्स होते हैं लेकिन वो बहुत ही कॉमन है जो प्रेगनेंसी के सिम्टम में भी हम कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर 5 सिम्टम ऐसे हैं जो आप बता सकते हैं, अपने आप ही जान सकते हैं कि implantation हुआ है या नहीं। सबसे पहला सिम्टम हो सकता है आपके टेम्परेचर में थोड़ी सी गिरावट आएगी। जी हाँ, आपकी बॉडी में जैसे जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल आगे बढ़ती है वैसे वैसे आपकी बॉडी में टेम्परेचर में भी थोड़ा सा बदलाव आता है।
ओव्यूलेशन के पहले वो टेम्परेचर थोड़ा सा डिक्रीज रहता है और ओव्यूलेशन के बाद वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। अब ये ओव्यूलेशन के बाद बढ़ा हुआ टेम्परेचर यदि आप डेली मेजर करते हो तो वहाँ पर एक दिन ऐसा आएगा जब उसमें ड्रॉप आएगा, गिरावट आएगी, 1 सेल्सियस जितना टेम्परेचर आपका गिर जाएगा। उस दिन हो सकता है आपका implantation वहाँ पर हो। अब इसमें ऐसा माना जाता है कि इसको मेजर करने के लिए, यानी कि आप टेम्परेचर डेली मेजर करना होगा इस सिम्टम को पता करने के लिए, तो डेली सुबह उठते ही बेड से नीचे उतरने से पहले आपको टेम्परेचर मेजर करना होता है, उसको डेली डायरी में लिखना होता है, तब जाके आप ये सिम्टम कैच कर पाते हो। ये आजकल इतनी बहुत सारी ऐप्स होती है, उसमें भी आपको पता चल सकता है कि आपका टेम्परेचर कौन सा है, तो आप ये रिकॉर्ड रख सकते हैं यदि आप एग्जैक्ट implantation डे जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्सुक है तो। दूसरा सिम्टम होता है क्रिम्पिंग, यानी कि जब वहाँ पर implantation की प्रोसेस होगी आपकी एंडोमेट्रियम लाइनिंग में गड्ढा जैसे बनाएगा, यानी कि जो ब्लास्टोसाइट आपका बच्चा है वो वहाँ पर थोड़ी सी खुदाई जैसा करेगा, उसके बाद वहाँ पर चिपक सकता है। ये केमिकल रिएक्शन की मदद से होगा, एक्चुअली आपका बच्चा कुछ काम नहीं कर रहा वहाँ पर। तो इसके बाद वहाँ पर क्या होगा, जब यूट्रस में ये सारी चीज़ें होती होगी तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा क्रेम्पिंग वाली फीलिंग आएगी। और ये क्रेम्पिंग इस तरह से होगी जो ओव्यूलेशन डेज में आप पता करते हैं जो फील होता है आपको, वैसे आपको थोड़ा सा क्रेम्पिंग वाली फीलिंग आएगी। तो दूसरा सिम्टम क्रैम्प्स हो सकते हैं। कई बार ये क्रैम्प्स इतने ज़्यादा होते हैं कि आपको ये पूरा पेट का एरिया और आपके पाँव तक, नीचे काफ मसल तक आप ये क्रेम्पिंग फील कर सकते हैं। यदि आपके हार्मोन बहुत ही स्ट्रांग होंगे तो ही इतना ज़्यादा क्रेम्पिंग फीलिंग आपको आएगी, वरना माइनर सा वहाँ पर थोड़ी सी अंदर हिलचल कुछ हो रही है ये सब आपको पता चलेगा। तीसरा जो सिम्टम है वो है ब्लीडिंग, लेकिन ये सिम्टम ऐसा है जो 20 to 25% ladies he feel करती है। वहाँ पर हल्का पिंक कलर का या फिर ब्राउन कलर का स्पॉट होगा, हल्की सी स्पॉटिंग होगी और रफली ये आपके जो पीरियड के दिन है, जो स्टार्टिंग की डेट है, उससे 3-4 दिन आगे स्टार्ट होती है। तो यहाँ पर लेडी बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन में आ जाती है कि ये एक्चुअली implantation ब्लीडिंग है या आपका जो पीरियड है उसके आगे की स्पॉटिंग वाली ब्लीडिंग है। तो यदि आप इसको डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं, जो ये implantation वाली स्पॉटिंग होगी या 1 या 2, यानी कि इतनी बूंद जितना गिरेगा, ना कि पूरा दिन चलेगा। और कई बार ऐसा होता है कि 2-3 दिन चलता है और बोलते हैं कि हाँ यहाँ पर मुझे वेट करना है क्योंकि ये मेरा implantation ब्लीडिंग हो सकता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। जो implantation वाला स्पॉटिंग है वो मैक्सिमम 2 या 3 स्पॉट जितना ही होगा, इससे ज़्यादा हो तो आपको ये मानना होगा या ये आपको ख्याल आ जाएगा कि यहाँ पर मेरा पीरियड स्टार्ट होने वाला है। दूसरा सिम्टम ये हो सकता है कि आपके ब्रेस्ट में चेंजेस स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि वहाँ पर हल्का सा आपको भारीपन लगेगा, कई बार वहाँ पर टेंडरनेस फील होगी, ये सिम्टम हो सकता है। और जैसे ही वहाँ पर implantation होगा, बच्चा वहाँ पर चिपकेगा, उसके बाद आपकी बॉडी में बीटा HCG और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की मात्रा बहुत ही बढ़ेगी।
डेली वो डबल होती जाएगी, 2 गुना 4 गुना इस तरह से बढ़ती ही जाएगी। तो बीटा HCG की जो मात्रा है और जो प्रोजेस्टेरोन है वो भी अपने सिम्टम्स आपकी बॉडी में क्रिएट करेंगे। उसके क्या क्या कॉमन सिम्टम है, आपके मूड स्विंग होंगे, बिना बात के रोना आ जाएगा, चिड़चिड़ापन हो जाएगा, कहीं मन नहीं लगेगा, सोने का मन करेगा, भूख कम लगेगी और भूख में भी ऐसा होगा कि कई बार ज़्यादा भी लग सकती है। तो यहाँ पर दो चीज़ें होती है, कई सारे लेडीज ऐसे जिसको भूख बहुत ज़्यादा लग जाती है तो किसी को एवर्जन हो जाता है, कुछ नहीं खाने का मन करता है। तो भूख में ये दो तरह के चेंजेस आपको मिल सकते हैं। और नोजिया वाली फीलिंग आएगी सुबह उठते ही, जो ब्रश करने के टाइम पे नोजिया वाली फीलिंग खास करके मार्क की जाती है, यहाँ पर पूरे दिन तो रहती है। और स्पेशली अभी समर का टाइम है तो यहाँ पर ये सिम्टम भी थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि ये किसकी वजह से है। तो आपको प्रेगनेंसी के चलते जो जो सिम्टम फील होते हैं वो सारे सिम्टम बीटा HCG जो प्रोजेस्टेरोन के हैं, implantation के बाद वो सारे सिम्टम आपके अंदर दिखाई देने लगेंगे। अब यहाँ पर हमने आगे आपको बताया था कि हम ये बात करने वाले हैं कि ये सिम्टम है वो प्रेगनेंसी के है या हार्मोनल इम्बेलेंस के है या पीरियड के आने से पहले जो सिम्टम है वो है, वो कैसे हम आइडेंटिफाई करें। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल तरीका है। देखो, आपको कुछ भी सिम्टम स्टार्ट हो, जैसे नोजिया वाली फीलिंग, भूख नहीं लगना या ज़्यादा भूख लगना, ब्रेस्ट में टेंडरनेस या फिर स्पॉटिंग वगैरह, कुछ भी आपको एक भी दो भी सिम्टम दिखे तो तुरंत ही आप यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कर लीजिए। यदि वहाँ पर यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट में एक हल्की लाइन भी आती है तो आप मान सकते हैं ये सिम्टम आपके प्रेगनेंसी के रिलेटेड है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे कि इतना अर्ली आ जाता है, यदि हेल्दी प्रेगनेंसी होंगी, आपके हार्मोन बैलेंस होंगे तो 25 टू 26 डेज के बाद भी वहाँ पर अर्ली प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ सकता है। यदि नहीं आता है तो वेट एंड वॉच तो हमें करना ही है, क्योंकि जब तक पीरियड नहीं आता तब तक हमें कुछ और नहीं करना है, वेट एंड वॉच। और हार्मोनल इम्बेलेंस के सिम्टम है वो आप कैसे पता कर पाएंगे? तो देखो, हार्मोनल इम्बेलेंस के सिम्टम होंगे तो वहाँ पर आपको स्पॉटिंग बहुत ही जल्दी से स्टार्ट हो जाएगी। सारे सिम्टम में आपको मार्क्ड सिम्टम रहेगा स्पॉटिंग, और वो स्पॉटिंग ऐसी रहेगी जो आपको 3-4 दिन डेली थोड़ी थोड़ी होती रहेगी। यदि इस तरह की स्पॉटिंग है, साथ में ये सारे सिम्टम है तो आप ये पता कर सकते हैं कि ये सारे हार्मोनल इम्बेलेंस के हैं। और यदि हार्मोनल इम्बेलेंस में जो मार्क्ड सिम्टम है वो ये भी रहता है कि आपकी ब्रेस्ट में टेंडरनेस बहुत ही ज़्यादा होती है और वो 15 दिन से जब ओव्यूलेशन होता है उसके तुरंत ही वहाँ पर स्टार्ट हो जाती है। जहाँ पर जो प्रेगनेंसी की ब्रेस्ट टेंडरनेस है वो आपको implantation के बाद यानी कि 20-25 दिन के बाद स्टार्ट होगी, ना कि ओव्यूलेशन के तुरंत बाद। तो यदि ओव्यूलेशन के तुरंत बाद ही उसी दिन से ये सारे सिम्टम स्टार्ट हो जाए तो आप ये पता कर सकते हैं कि ये प्रेगनेंसी वाला सिम्टम नहीं है, ये हार्मोनल इम्बेलेंस के सिम्टम है। और उसको ठीक करने के लिए क्या करना है वो हमने आगे के वीडियो में, जो implantation वाला वीडियो उसमें हमने बताया चीज़ें।
तो इस तरह से आप हार्मोनल इम्बैलेंस भी ठीक कर सकते हैं। और तीसरा जो मेन कंफ्यूजन होता है, ये सिम्टम प्रेगनेंसी के है या पीरियड के आने से पहले। तो जो पीरियड के आने के पहले सिम्टम होगा उसमें सबसे ज़्यादा आपको बैकएक की तकलीफ रहेगी, यानी कि वहाँ पर आपको बैकएक होगा, पाँव में क्रैम्प्स आएंगे, वो बहुत ही ज़्यादा होगा। तो यदि बैकएक आपको सारे सिम्टम में सुपीरियर है तो आप ये बोल सकते हैं कि ये मेरे प्रेगनेंसी वाले सिम्टम नहीं है, यहाँ पर पीरियड आ जाएगा। तो इन तीन चीज़ों में हमने डिफ्रेंसिएशन क्या क्या है आपको बता दिया है, तो इजीली आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि सिम्टम्स कौन से हैं, क्योंकि हमने ऑलरेडी 2-3 वीडियो हमने भी बनाए प्रेगनेंसी के अर्ली सिम्टम के, और बहुत सारे वीडियोस आप देखते होंगे जहाँ पर आपको कन्फ्यूजन रहता है। हमारा हर एक पेशेंट ही बोलता है कि ये हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। तो आज हमने वीडियो आपके लिए स्पेशल इसीलिए बनाया है कि आप घर पे खुद ही आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं ये सिम्टम कौन से है। इसमें भी कुछ कन्फ्यूजन है आपको तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर मेरी अपॉइंटमेंट भी बुक करा सकते हैं। प्रेगनेंसी नहीं रुक रही हो, चाहे वो ट्यूब की वजह से या सिस्ट की वजह से, PCOD, AMH में या हस्बैंड की रिपोर्ट में कुछ भी दिक्कत हो, होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इजीली उसको ठीक कर देती है। 1 या 2 महीने में प्रेगनेंसी भी इजीली रुक जाती है। तो आप अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं। Telephonic appointment booking कराने की सारी डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखी है, वहाँ पर जाके इतना ही कहना है Whatsapp पे मुझे अपॉइंटमेंट चाहिए, आगे मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। और फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक ज़रूर करना और बहुत ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि कन्फ्यूज़न उसका भी क्लियर हो। मुझे इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो अभी तक वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी लाइव सेशंस होते रहते हैं। तो चलो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। पहले लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाना, बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फिर जल्दी से मिलते हैं, तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे बाय।